हम लोगों ने बटन दवाया लगबग पौने पाँच लाग पौने छे लाग महिलाओं के खाते में पैसा जा चुका है आप कल या परसो जाकर के पैसा निकाल लीजे यह लोग नौकरी का बात बोलता है बिरोजगारी भत्ता का बात बोलता जीब आलत है जाके देखो ना या जहां सरकार की योजना है उसके दर्वाज़ नहीं ठक ठका रही है यहीं कुलान चेतर में हमको लगता है 20,000 या 25,000 तो इसी चेतर में हम लोगों ने ऐसे ही पंडाल लगा करके नियुक्तिया दी थी लेकिन इन लोगों को दिखता नहीं है एक लाग साधिक नीजे चेतरों में हम लोगों ने रोजगार दिया 35,000 सरकारी नियुक्तिया दी अब इक और भी सरकारी नियुक्तिया प्रिक्रिया में चल रहा है अबी दो और उड़ चल रहा है जो 2,000,000 रुपे तक का रिन लियावा किसान है अब उसका किसान का रिन माफ कर दिया जाएगा इन लोग का समाना से को भी हम लोगोंने दुखना करने का काम किया है उलोग को लगता है कि इस देश का सारा अधिवासी मुं का है अच्छाई पर बिदो पर सरकार बिनाओ कते ऐलेगा नुआ अबॉआ सरकार आतू आतू पंचायत पंचायत रे सेन कते आप समस्या ओल कते इंगें को सिटर लेदा पूरा कोल्हान खी दिताबीश लस्तों पावाण गिर्टाओन कुछ तर्टा जोना का चिए 嘎 पूरा कॉल्हान खाण पर छूरे जहांस चमपईश्वरिस समय क्या भाऊने का मैं कुछ दो भाऊने बीत का भाऊने मतंचार कि लगुदू में करेंगा स्यख्ता भाऊने में सोर्स्टेर कान, नुवा कारिकरम्रे, आब औरन गोगोहोड को, दीदी को, बिटी को, सनाम खोन पहील, अलिक सेन खोन, अडी-अडी सरहाव और जोहार। कल भी हम संथाल परगाना के एक कारिकरम में थे, इतना बारिश, इतना बारिश, और उस बारिश में भी, महिलाओं का जो ताता लगा हुआ था उस कारिकरम में आने का, पंडाल भर गया, पंडाल के बाहर, बारिश में खड़ी महिलाएं, अपना उत्सा रुद्गार व्यक्ट कर रहे थी। और यही उत्गार, यही उत्सा, यही उमंग हमें ताकत देता है आपके लिए काम करने के लिए। हमें सक्ती मिलती है इस राज के आधिवासी, मुलवासी, दलीत, पिछड़े अल्प संक्यों के लिए काम करने के लिए। आपको मालूम है कि हम लोगों ने सरकार 2019 में बनाया है। इस से पहले, 2019 साल तक यह भारतिय जन्ता पार्टी के लोगों ने इस राज को हाकने का काम किया था। लेकिन उसमें भी 10-11 महिना हम लोगों ने उस से छीना भी था। लेकिन फिर हम लोग छूट गए, फिर डबल इंजन का सरकार आ गया। और उस डबल इंजन ने सरकार तो इतना तांडव किया इस राज में, कि वो भी एक इतियास का पन्ना में उनके पांच साल के दिन भी लिखे जाएंगे। अन्तो गत्वाई डबल इंजन के सरकार से तरस्ता करके, राज के जनता ने यहां के मूल वासियादी वासियों की सरकार बनाई, जारखंडियों की सरकार बनाई। और उस सरकार का जिम्मा हमारे कंदों पर डाला। लेकिन कौन जानता था, बड़ी सोच और सपने के साथ तो सरकार बनाए जरूर, लेकिन 2019 में सरकार ठीक से बना भी नहीं था, आपको मालू में करोना जैसा महामारी पूरे राज में आ गया, पूरा देश में च्छा गया। और कोरोना के बारे में आप लोगों को बताने का ज़रूरत नहीं है, ये तो उद्योगिक नगरी के आसपास के लोग, आप लोग हैं, कैसा मंजर, कैसा दिन था उस लोगडाउन का दो साल, हाट, बजार, गाड़ी, मोटर, नोकरी, चाकरी, सब बन, अपने से घर में ताला लगा करके लोगों को रहने का आदेस हो गया, मुझ में पट्टी लगा करके घूमने का आदेस हो गया, बिना पट्टी लगा के कोई घूम नहीं सकता था, कोई भीड जमावड़ा नहीं कर सकता था, कोई घर से निकल नहीं सकता था, इसलिए काम धाम सब ठप ना रेल ना हवाजाज ना गाड़ी ना मोटर ना साइकिल कुछ नहीं चलता था हाट बजार भी बंद ऐसे इस्तिती में जारखन जैसे पिछड़े राज के लिए ऐसे याबदा ऐसे भी पत्ती एक अभिसाब के जैसा होता है लेकिन हम लोगों ने हार नहीं माने सीमी संसादन में जहाга हॉस्पिटल का हालत ठीक नहीं डॉक्टरों का अता पता नहीं ऐसे इस्तिती में भी हम लोगों ने दिन राट देक करके इस राज की लोगों की जान बचाने का काम किया था और आपको याद होगा कि इस कोरोना में हमारे जहारखन नहीं पूरा देश का लोग रोजगार, रोजी, रोटी के लिए अलग-अलग राज्यों में आते जाते रहते हैं हमारा राज के लोग गरीब पिछड़े हैं तो बड़े पमाने पर कोई दिल्ली, कोई मंबई, कोई बैंगलोर कोई केरल, कोई तमिल नाडो में जाके काम करता था यहां तक की बिदेसों में भी जाके काम कर रहा था लेकिन अचानक लोग डाउन हुआ सब को नौकरी से बाहर कर दिया उसके पास तो घर सर चुपाने के लिए छट भी गायब हो गया खाने के लिए होटल नहीं रासन का दुकान बंग भुकमरी की हालत हमारे मजदूर भाईयों का हो गया पूरा देश तरह ही माम कर रहा था और याद किजिए वो दिन कि उस कोरोना मामारी में आपके भाईयों को हम हवाजाज से ढोडो करके आपके घर में पहुचाने का काम कर रहते देश में पहली बार याद देश के परधान मंत्री जो है उसमें कहते थे कि हम हवाज़पल वाला लोग को हवाजाज में चड़ाएंगे हवाजाज में तो वो कभी चढ़ाएंगे लेकिन भूकमरी का हालत में जरूर पहुचा दिया लोगों को ऐसा दर्दनाक मंजर दुनिया ने कभी नहीं देखा हमारी महिलाएं सडकों पर बच्चों को जनम देने के लिए मजबूर हो गई चलते चलते ये हालत था लेकिन हम लोग अपने इस छोटे से राज में हम लोगों ने कोई अफरा तफरी नहीं होने दिया सांती पुर्वत इस महामारी का सामना हम लोगों ने मिल जूल कर किया और आपको पता है कि उस महामारी में योद्धा के रूप में सरकार के साथ कदम से कदम मिला कर चलने वाला समू कौन था वो समू था इस राज की महिला समू जहां हमारे गाउगा पंचायत पंचायत में महिला सरकार के द्वारा दिया गया आदेश के अनुसार खाना बना बना करके अपने मजदूर भाईयों को मुफ्त में खिलाने का काम कर रही थी इस करोना काल में हमारे दो-दो मंत्री करोना के चपेट में आ करके उनकी मृत्ति हो गई हाजी हुसेन अंसारी साहब हम लोग के बीच में नहीं रहे टाइगर जगनात मातोजी हमेशा करोना में लोगों के बीच में रहते थे भिचारे हमने कई बार मना किया लेकिन वो लोगों के बीच से बाहर नहीं आये और आखिरकार करोना ने उसको चपेट करके अपने साथ ले जाने का काम किया और आज उनकी बेवा पत्ने यहाँ बेबी देवी जी बेटी हैं जिनको हम मंत्री बनाये हैं आज उनी का विभाग से इन महिलाओं को सम्मान दिलाने का काम ये सरकार कर रही है हमारे बिपक्षे लोगों को हम लोगों का काम उन लोगों को रास नहीं आता है और अभी तो दो तिम मैना के बाद चुनाओ है इस राज में बिधान समा का फिर से इस राज में सरकार चुनने का और ये लोग बिगात तिन चार मैने से पाच मैने से यहाँ पर अपना जहरी राप बीज बोने पर लगा हुआ है यहां के नेताओं से वो बीज नहीं बोया गया तो आप 36 गार मध्य परदेश हसाम से नेताओं को लाए जा रहा है और यहां के आदिवासी दलीत पिछड़े अल्प संक्यकों के बीच भीतर एक संप्रताईक तनाओं और द्वेस फॉलाने का काम सुरू हो चुका है किसी को आदिवासी दलीत पिछड़े के नाम पर लड़ाओ हिंदू मुस्लिम के नाम पर लड़ाओ अग्णा पिछड़ा के नाम पर लड़ाओ इस तरीके के इन लोगों के आज की दिन में भासन चल रहे हैं इनको इस राज का जतना अल्पसंज़क समोधाय है सबी इनको बंगलादेश दिखता है सबी इनको घुस्पिडिया दिखता है और आदिवासी हितों की बात करते हैं आज तक भारती जनता पाटी का नेता लोग आदिवासी दिवस पर आदिवासीों को बधाय देने तक इन लोग मुनासिब नहीं समझता है बिस सालों में कभी इन लोगों ने राज में आदिवासी महुत्सों नहीं मनाया राज अलग होने के बाद इनी के हाथ में राज का चाबुक था बागदोर था कभी आदिवासी महुत्सों में आदिवासी यो को समान नहीं मिला आज यहां के आदिवासी मूलवासी की सरकार बनी हर 9 अगस्त को दो दिवसे आदिवासी बहुत सो इस जारकर में मनाए जाता है ये इनके इन परकारें जब से हम सरकार बनाए एक घंटे के बाद से ये सरकार गिराने में लगे रोज कुछ ना कुछ इतना सड्यंत यहां जहां इनको सरकार बनाने का जनता मेंडिट नहीं देती है सरकार बनाने का अधिकार जनता छीन लेती है ये लोग धन बल के धम पर EDCBI के नाम पर बिधायकों को मंत्रियों को सरकार को डरा करके पदादी कारियों को धम की दे करके सरकार गिराने का काम में लगा रहता है कहीं राजुधारने जहां पर इन लोगों ने गलत उल्टे सिदे जूटा अरोप लगा लगा कर नेताओं को जेल में डाल दिया है हमको भी दो साल तक खदेडता रहा खदेडता रहा जब आखिरकारी लोग हमसे नहीं सका तो जूटा रोप में जेल में डाल दिया इन लोगों को लगता है कि इस देश का सारा आदिवासी बोका है हम मानते हैं कि हमारा आदिवासी समाज अभी तक उस मकाम में नहीं पहुँचा है जहां तुमसे तुमारे बराबरी की पढ़ाई करता हो तुमारे जैसा लोगों का रिष्टेदार जजज नहीं हो वकील ना हो हमारे आदिवासीों में ये कम तादाद में लेकिन वो भी दिन आएगा उस मकाम पर हम लोग भी धीरे धीरे पहुचेंगे इसे लिए हम लोगों ने एक एक कदम आगे बढ़ाया और आज आने वाली पीड़ी मजबूती से अपना कदम बढ़ाए इसके लिए पहले हम अपनी जड़े मजबूत करेंगे इस राज की महिलाओं को ससक करेंगे ताकि आने वाली पीड़ी मजबूती के साथ अपना हखधिकार लेने में ताकत जुटा सके राज अलग होने के बाद या राज अलग होने से पहले आज भी हमारा गाउँ ऐसा ऐसा पहाड जंगल नदी किनारे में बसा है जहां आज के दिन में कई महिलाएं ऐसी हैं जो ब्लॉक उपस कभी देखा नहीं है बीडियो सीओ है कौन है बीडियो सीओ ये भी पता नहीं डीसी और एस्वी का तो बात का बात है जीला कारेल है तो बात का बात है ब्लॉक कारेल है तक नहीं देखा नुआ दिसोबर आइमा को गोहोड को हडाम को पंचायत में सिविर लग करके पदादी कारी जा जा करके इस राज के गाउं ग्रामिन छेतरे में कौन-कौन समस्याए हैं उन सब समस्याओं को निदान किया और जो नहीं हुआ हो हमारे तक आया कभी कोई पदादी कारी को आप लोग गाउं में जाते हुए देखाता है इससे पहले 20 सालों में लेकिन यहां तो आए दिन पदादी कारीयों को हम लोग गाउं भेजने का काम करते हैं आपकी समस्याओं आपके समधान कैसे हो उस पर काम करते हैं इसलिए हमने पहले भी कहा था सरकार बनने के बाद कि हमारी सरकार राची हेड कौाटर से नहीं हमारी हेड सरकार सुदूर गरामिन छेतरों से चलेगा और आज इसी का नतीजा है कि गाउं का आज एक भी बुड़ा बुजूर्ग बिना पेंसन का नहीं है आज पहले हमारे डबल इंजन की सरकार के लोगों ने इस राज में 20 साल में मातर 15 लाख लोगों को ही पेंसन दिया था और उसमें पता नहीं कितना बुजूर्ग बुड़ा और बुड़ी लोगों गा लेकिन इन 4 साल के अंदर मातर 4 साल में हमारी सरकार गडबंधन की सरकार ने इस राज के 40 लाख बुजूर्गों को पेंसन देने का काम किया मातर 4 साल में और ये 20 साल में 15 लाख क्या क्या ही डबल इंजन का लोगों ने हमारे बुड़ा बुजूर्ग पेंसन के लिए दलालों का चक्कर कारते रहे 20 साल तक बेचारा कार्ड के ललसा में कार्ड तो बना नहीं लेकिन बेचारा इस दुनिया से बिना कार्ड का बिना पेंसन का ये दुनिया छोड़ के चला गया लेकिन आज हमने कानून बनाया पहले साट साल के उम्र तक का कानून बनाया था कि बुड़ा बुजुरू लोग को पैंसन देंगे लेकिन हमारे कारकरताओं ने हमारे पदादीकारियों ने हमारे नेताओं ने बिधायकों ने, सांसदों ने, मंत्रियों ने सिर्फ हमारे जो सरकार सत्तापक के बिधायक नेता कार करता नहीं बलकि बिपक के लोगों ने भी हम से आकर कहा कि सर साथ साल तो आप कि ये बहुत अच्छा है लेकिन पचास साल अगर जुदी हो जाता तो इस राज का सारा गरीब गुरुआ को हम लोग पेंशन दे देते हैं हम भी विधायक हैं हम भी गाओ दियाद घुमते हैं हमारे विधान सबाद छेतरे में भी ये बाते आने लगी तो हमको लगता है लगा सही में ये राज तो गरीब है भाई बरसों से तो इस राज का सोसन होता रहा इन लोग के पास तो खाने का भी एक दो वक्त का जुटता नहीं होगा तो हम लोगों ने तुरन उस खानून को बदला और साथ साल को घटा करके पचास साल का उमर कर दिया आप तो दिया लगा करके ढूंडे से बुड़ा बजुद नहीं मिलता है बिना पैंस लिका ये आज राज की इस्तिती है और ये काम होई करेगा जो आपके बीच आपके दुख तकलिफों को जानता हूँ और आज महिलाओं को लेकर अलग अलग योजनाओं को देखेंगे तो महिलाओं को लेकर सरकार के दौरा बच्चा जर्म से लेके मरने तक कुछ न कुछ देने का काम कर रही है और आज मुक्मंत्री महिया योजना के माद्यम से लगबग 48-50 लाग महिलाएं जुड़ चुकी है अभी हम लोगों ने बटन दवाया लगबग पौने 5 लाग पौने 6 लाग महिलाओं के खाते में पैसा जा चुका है आप कल या परसो जाकर के पैसा निकाल लीजे एक हजार रुपे महिना और बारा हजार टका साल का और बिचार किजिए सोचिए कि ए घर में अगर तीन महिलाएं हैं तो कितना हजार रुपे हो गया बाराती अच्छतिस हजार टका और घर में बुड़ा बुड़ी माबाप लोग है तो लोग का चोबिस हजार तो च्छतिस और चोबिस हजार कितना हो गया साथ हजार टका रुपिया जा रहा है हर घर पे और हम आपको वादा करते हैं ये चुनाव खतम होगा अगले पान साल के भीतर हर घर में एक एक लाख रुपिया पहुचाने का काम हमारी सरकार करेगी फिर किसे के पास भीक मागने का जुरत ने इस राज का गरीबी का आलम इतना है जो हम लोगों ने करीब से देखा है कई ऐसे गाओं में महिलाएं हैं पुरूस रहें जो तन ढखने के लिए उसके पास कपड़ा भी नहीं है बिचारा लेकिन आज आपका ये भाई ये बेटा इस राज का हर गरीब को साल में दो बार कपड़ा देने का काम करता है क्यों इन लोगों ने बिस साल सरकार चलाया तो महिलाओं को सम्मान नहीं दिया क्यों बुड़ा बुजरुक का लाठी देने का काम नहीं किया क्यों यहां के हमारी बच्चियों को उनका भविस सुधारने के लिए कोई योजना क्यों ने बनाई और आज सावित्रे भाई भूले के माध्यम से अभी तक लगबग नौ लाख मैलाओं को हम लोगों ने जोड़ दिया कई ऐसे योजनाएं जो हम योजनाएं गिनाना सुरू करें तो हमारी हमारा जो बिपक्ष है हमारी योजनाओं का बोच तले जमीन के इतना नीचे चला जाएगा कि दुबारा उठ नहीं पाएगा लेकिन इन लोगों को तो हिंदू मुस्लिम करना है जात बात के दाम पर अपनी राजनितिक रोटी सेकते हैं और आए मालिकाना नुकुआ एड़े एड़े कथा दोजार उनीस कोन पहिल नुआ दिसोम्रे होड रेंगेते को गुजू कांता है लेकिन नुआ अब वाज सरकार रे कोरोना जे साम हमारी है ना पूरा दिसोम्रे होड को इना को परिसान लेना उन जो कोई हो इंग मिक्तांग होड़ों नुड़े रेंगेते बैंगोयों चोले कोँआ सरा नुड़े पे दुडू कांगोगोः दाड़ेते आतू आतू रे जोमा बेनाव कते ही हटियां कोता है उना ते विचार के दा कि नुड़े साम कोन पहील गोगोः को बन खेट कुआ ताकि धिजू आना उनकुरें घिदर पिदर मुच्ते को अलो पड़ामा और बुद्धिमान को बिनामा आर साव साव ते नुकुवा सरकार रे डबल इंजन सरकार रे नुआ दिसोमा ग्यारा लाख रासनकाट को डिलीट लिदा अब वा सरकार बिनाओ ना पीस लाख नवा रासनकाट बिनाओ पति जाटिया गवा तो कई ऐसे चीज़े हैं ये लोग नौकरी का बात बोलता है बिरोजगारी भत्ता का बात बोलता हजीब आलत है जाके देखो न यार ब्लॉक में हम लोग बिरोजगारी भत्ता देता है की नहीं देता है पता कर लो आज कोई ऐसा जारकन का घर नहीं है जहां सरकार की योजना है उसके दर्माज़ नहीं ठक ठका रही है और आज जो महिला पे सम्मान योजना मिल रहा है क्या आज को कोई ब्लॉक का चकर काटना पड़ा है क्या किसी को ब्लॉक का चक्कर नहीं काटना पड़ा बल्कि ब्लॉक आपके घर में जाकर कि आपका रसीद आपका फॉम भर करके आपका योजना आपके लिए लाके दिया है बताए कई दौड़ दूप करना पड़ा है महिनों का चक्कर लगाना पड़ा है ये तो 15 दिन 20 दिन में आप लोगों को ये पैसा सुरू हो गया पहुंचना आप लोग का खाते में तो इसलिए हमारे बिपक्ष के लोग तरह तरह के सडियान तरह तरह का जूट और आजकल नया नेता नया कंडिडेट कैसे ये जारखन में अपना रोटी से के इस पर लगे है खैर चिंता नहीं है इतना लड़ाई लड़ेगा इतना संगर्स होगा थोड़ा बहुत खरोच लगेगा लेकिन चिंता नहीं इजार खंडियों का खून है इतना असानी से इसको खतम करने का सपना भी तुम मत देखो आज नहीं इतियास गवा है ये भारती जन्ता पाटी के लोगों को ये नपा की रादा लखने वाले लोगों को हम लोग मुतोड जबाब देंगे कितना जेल भरोगे कितना जुटा अरोप लगाओगे आज में कल इसका जवाब तुमको बहुत मजबूती के साथ राज की जन्ता देगे ये लोग हमें और हमारे राज के लोगों को दिख ब्रामित करना चाहता है बहुत सारी योजना है मुखमंत्री रोजगार, सिर्जन योजना से गाड़ी, घोड़ा सब बट रहा है कोई बेलेरो ले रहा है, कोई ट्रेक्टर ले रहा है कोई बस ले रहा है स्वरोजगार के लिए लगेवे लुग आज बारिस का मौसम में कई बदला हो रहे हैं समय पर बारिस नहीं होता आज किसान भी परिसान है इसलिए किसानों के लिए सिरफ धान पर निर्भर न रहे इसके अलावा और भी कई खेती के विवस्ता है उसके माध्यम से आपने आपको किसान के रूप में अपना काम करते रहें इसके लिए हम लोगों ने बिर्सा हरित गराम योजना भी लाया दीदी बाड़ी योजना लाया है ताकि धान के अलावा आप मकई लगाए आम का पेड़ लगाए लीची का पेड़ लगाए उससे भी कि लोग अपना आमदरी बढ़ाता है अपना पैसा कमाता है कई ऐसा राज है कई ऐसा देश है जहां अपना इन फलों के माध्यम से पुरा दुनिया में जनाता है और उसका अर्थ्वेवस्था भी इतना अधिक हो जाता है कि पुरा देश और पुरा राज चलता है आज यहां का कोईला यहां का लोहा यहां का अब्रक यहां के खनिश संपदाओं से हमारे आदिवासी मूलवासीयों को कोई फाइदा नहीं हुआ हमारे इस खरी संपदाओं से इस देश के वेपारियों का फाइदा हुआ और इसलिए हमारा सरकार बनने के बाद भारत सरकार के कंपनियों से हम लोगों का एक लाग शक्तिसा जार क्रड़ रुपिया बकाया निकला है जब हम वो मांगने चले तो हमको जेल में डाल दिया अब आज मत करो इसका हमको डराना आई का धमकी आने लगा लेकिन उसको पता नहीं कि हम लोग हक अधिकार अगर आप नहीं दोगे तो हम लोग छीन के भी ले लेंगे और आने वाला समय में अभी हम लोगों ने तो कानून बनाया है कि यहाँ पर कोई भी फैक्ट्री या और उद्योग लगेगा तो 75% अस्थानी लोगों को रोजगार देना पड़ेगा इस कदम में चीज़े हम लोग आगे बढ़ा रहें और आने वाला समय में यहाँ खनी संपदा निकालने वाला कमपनियों से सारा हिसाब किताब किया जाएगा अगर अस्थानी लोगों को रोजगार नहीं मिलेगा तो खनन कमपनियों को भी काम करने नहीं दिया जाएगा बिलकुल असबस्त है तो कई ऐसे चीज़े हैं पढ़ने लिखने को लेकर अपने होनार बच्चों के लिए हमारे गरीब गुरु आप माबाप लोग पैसा के अबाव में बच्चों लोग को पढ़ाता नहीं है आप लोग उसका चिंता मत किजिए अपना बेटा बेटीलों को पढ़ाए आप सरकार आप के लिए गुरू जी स्टुडेंट क्रेडिट कार्ड लेके आई है जहां पंदरा लाख रुपिया का जायता रासिया अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए आपको मिलेगा और कोई जमीन बंदक रखने का ज़रूत नहीं खाली वो कार्ड लेके जाओ और पैसा इस्कूल और कॉलेज को चला जायता तो कई चीजे हैं एक-एक करके बताएंगे तो यह समय भी कम पढ़ेगा रोज आभी यही कुलान चेतर में हमको लगता है 20,000 या 25,000 तो इसी चेतर में हम लोगों ने ऐसे ही पंडाल लगा करके नियुक्तिया दी थी लेकिन इन लोगों को दिखता नहीं है एक लाग से अधिक नीजी चेतरों में हम लोगों ने रोजगार दिया 35,000 सरकारी नियुक्तिया दी अब एक और भी सरकारी नियुक्तिया प्रिक्रिया में चल रहा है अभी भी दौड़ उड़ चल रहा है उत्पाज स्पाही की बहाली की तो इनको दिखता नहीं है इनको लगता है कि जादूई का छड़ी है और सारा काम तुरंत हो जाता है यह लोग 20 साल रहा केंदर में और राज में डबल इंजिन की सरकार जहां सबसे अधिक नौकरी होता है फोज में वहां नौकरी बाज अगनी वीर लेके आगे ऐसा नौकरी जहां चार साल के बाद पिर वहां का जो सिपाही है बेरुजगार हो जाएगा हम लोगों ने कानौन बनाया कि अगनी वीर में जो साइध होगा उसको भी राज सरकार यहां के सिपाही के अनौक उसको सम्मान देने का काम करेगा उसके बाद रेलवे में नौकरी होता था उसमें भी नौकरी बाज बैंक में नौकरी होता था उसमें भी बाज़ अब सब राज सरकार नौकरी दे यह इसका हालत और आपके जियब से मंगाई इस तरीके से आए दिन बढ़ा रहा है आज एक प्लेटफरम का टिकेट जहाँ तीन तका पांच तका था आज पचास रुपिया सो रुपिया हो गया यह आलत किताब, कोपी कपड़ा, लत्ता, जूता, चप्पल रासन, पानी, सब में दाम बढ़ा कोई दाम कम घटा नहीं और यह लोग बोलता है मंगाई काम करेंगे तो बहुत सारी बाते हैं सातियों आज मा कता में आगोगोगो जस्ती बाज में न थोड़ा गाज देन मौसमों बढ़ी गिया आरो आपे होगाई मा संगिन संगिन घटान पर हसौद सटेर कान मीटां बर्या कता लई सौदर कतेंग से नोआ कि आपे पर नेल का कि सोमय समय रे नूंका गि आपे तला ले कारीकरमाय जीद कतें आपे या चेलिका कमी कोचला करना होना को नेलitchens लगी ले सटेरो करना नोआखोन पहिल बुर्दा पैंसन सहरोजन पैंसन ले कारीकरम रे हो और बोड ह्ड़ा निज न पाम लेन a पर इसके अलवा एक और महतवन तो कही सारी चीज़े हैं आज मजदूर भाईयों को देस बिद्द्द्द्दों से लाने का बात जेस विजसों में उनको सहायता पहुंचाने का बात उनके परिवार जनों का बात सब तरीके का सहायता राजसरकार पहुंचा थी लेकिन उसमें एक महत्पूर्ण बिसाय कि राजसरकार 200 यूनीट बिजली मुफ्द दे रही है लेकिन उस 200 यूनीट में थोड़ा सा जोल रहा गया जोल भी से सुरूप से गरीबों के लिए बेचाना लोग का पहले का जो पुराना भील है उसका बकाया चुकता नहीं कर पा रहा है हमने कल भी कहा था और आज भी आपको हम बता रहे है कि आप आने वाला समय में बहुत जल्द उन गरीबों का बकाया भी हम माप करने की निर्णे लेने की और आगे पढ़ रहे हैं ताकि आपके उपर कोई बोज़ना पढ़े है किसानों का करजा माप का हम लोगोंने कानून बना दिया है जो दो लाक रुपे तक का रिन लियावा किसान है अब उसका किसान का रिन बाफ कर दिया जाएगा यह अलब पहले ही ले लिया और बीजली का जो बिसय था वो भी अब हम लोग बहुत जल्द उस समस्या का भी समादान आप लोग के बीच में करने जा रहे हैं एटा एटा मंच्रे को जेलोवा आर आबो अत्तु होड को बस खौन भोरा भोराओ कते को आगुपको आर एड़े सारी कथा को लिये कुआ खुली को पे कि भाई नुवा को जो यामोक कना नुवामा जार्खन सरकार आबो आ सरकार एमोक कना आपे दो चे पे मोक कना आर सनाम नितार जो बेपारी रेवोर रिया जमात मिटांग नौदी सोमरे सरकार को बिनाओ का आज देश के अंदर बेपारियों के जमात जो यहाँ देश में सरकार चल रही है इनके पास गरिबों को पेंसन देने के लिए पैसा नहीं है महिलाओं को सम्मान आसी देने के लिए पैसा नहीं है हमारी बच्चियों के लिए पैसन देने के लिए पैसा नहीं है उनको सम्मान आसी देने के लिए पैसा नहीं है हमारे किसानों का रिन माफी करने के लिए पैसा नहीं है लेकिन अपने बड़े बड़े बेपारी उत्षातियों का करोणो अरबो रुपिया माफ करने का पूरा पैसा इन लोगे पास अजीब आलत ने यहां का गरीब भूख से मर जाए मर जाए कोई ले ना देना ने लेकिन बैपारी लोग को भूख से नहीं मरने देना यहीं इन लोग का निती है इन लोग आम जनता को यहां तक जनता तो छोड़ो भगवान को भी नहीं छोड़ता है इन लोग अभी लोग सभा चुनाओं में इतना हिंदू-मुस्लीम का जहर बोया इतना अगड़ा पिछड़ा का जहर बोया इतना आधिवासी दलित पिछड़ा का जहर बोया लेकिन उपर वाला का जो लाठी का मार है उन दिखता नहीं यह सिधा असर करता है भगवान राम ने भी उनको इतना बड़ा आयना दिखा दिया कि आज केंद्र की सरकार इतनी छोटी हो गए आज सरकार बनाने के लिए उसको बैसागी का जोरत पड़ गया यह आलत है तो इसलिए जहर खंड हमेशा से एक आंदुरनकारी परदेश रहा है कैसे लेंगे जहर खंड लड़के लेंगे जहर खंड अब यही होगा कैसे लेंगे अधिकार लड़के लेंगे अधिकार तो इसलिए बहुत जादा नहीं कहते हुए हम इनी बातों के साथ अपनी बातों को सबाब करेंगे चुकि ये कारिकरम हम लोगों ने रक्षा बंदन का एक दिन पहले शुरू किया था ताकि आँ महिलाओं की सुरक्षा, इनके मान, सम्मान, स्वाबिवान महिला ससस्तिकरन का एक एतिहासिक कदम हो हमने यहां के हमारे ग्रामीन, भाई, किसान, मजदू, रादिवासी, दलित, पिछणा, अल्पसंक्यक के बारे में तो अनेको योज ना लाया साथ-साथ में हमारे सरकार के अंदर काम कर रहे करमचारी, आंगनवाडि, सही का, साई का, उनके मान दे भी हम लोग उने बढ़ाए हमारे राग के मानकी, मुंडा, डकुआ, गुडेत, नाइके, मजी अराम, इन लोग का सम्मान आसी को भी हम लोगों ने दुखना करने का काम किया है कितना और बताए इसलिए अभी आज समय कम है आप लोग का भी खेती बाड़ी का भी समय है दूर दराज जाना है नो आगे मैंन करते है इनी बातों के साथ अपनी वाणी को समाब्त करता हूँ बहुत बहुत धरन्यवाद फिर से एक बार जोहाँ